जैसे ही हम बेसिक Japanese language से थोड़ा सा एडवांस या कह सकते हैं थोड़ा सा इंटरमीडिएट की तरफ बढ़ते हैं तो हमें आ, कुछ ऐसे वर्ड्स, कुछ ऐसे पैटर्न्स देखने को मिलते हैं जिनका काफ़ी सिमिलर मीनिंग होता है। अगर आप उनको इंग्लिश में ट्रांसलेट करेंगे तो काफ़ी सिमिलर होगा, लेकिन जब उनको हम रिप्लेस कैसे करें या फिर उनमें चूज़ कैसे करें, ये प्रॉब्लम हमें आती है क्योंकि दोनों का ही मीनिंग सेम है। तो आइए आज इसी इस वीडियो में हम इसी तरह के वर्ड्स को सीखेंगे जो कि है तारा, नारा और बा। वर्ड्स ना होकर के ये पैटर्न्स हैं और इनकी जॉइनिंग किस तरह से होती है और इनमें क्या डिफरेंस है, इस वीडियो के ज़रिए हम सीखने की कोशिश करेंगे। Welcome to Nihongomax, मेरा नाम है रवि। चलिए शुरू करते हैं।
हेलो फ्रेंड्स, आज हम सीखेंगे तो reba और तारा के बीच में क्या क्या डिफरेंसेस होते हैं। ये क्वेश्चन बहुत स्टूडेंट्स पूछते हैं। डिफरेंस इसका बहुत इजी होता है। तो जो होता है इसका सर्कल बहुत ही छोटा सा होता है, इसमें बहुत लिमिटेशंस होती हैं और इसकी सबसे बड़ी लिमिट क्या है कि इसके बाद वाला जो सेंटेंस होगा ना वो हमेशा नेचुरल होना चाहिए, वो हमेशा खुद से होगा। फॉर एग्जाम्पल, कोनो बोतानो ओसु तो मिजुगा देमास, इस बटन को अगर आप प्रेस करोगे तो इसके अंदर से पानी आएगा। जैसे आप लोगों ने हमेशा वाटर डिस्पेंसर यूज़ किया ही होगा, आप जब बटन प्रेस करते हो तो उसके नीचे से पानी आता है। तो कोनो बोतानो ओसो तो मिजुगा देमास। तो सेकेंड एक्शन जो है वो नेचुरल है, इसमें आपको कुछ नहीं करना। अब reba इसको कभी भी कवर कर सकता है, आप सेम सेंटेंस को reba से भी बोल सकते हो और तारा से भी बोल सकते हो। जैसे कोनो बोतानो ओसेबा मिजुगा देमास, सबसे बेस्ट ऑप्शन is this, इन दोनों को भी आप यूज कर सकते हो। कोनो बोतानो ओसेबा मिजुगा देमास का भी सेम मतलब है, अगर आप इस बटन को प्रेस करोगे तो इसमें से पानी आएगा। कोनो बोतानो ओशितारा मिजुगा देमास का भी सेम मतलब है, इस बटन को अगर आप प्रेस करोगे तो इसके अंदर से पानी आएगा। बट उसके आगे चलते हैं। अब इसके बाद आता है केबा और तारा, reba और तारा। एकीनी सुकेबा मुकाई नी किमास, इसकी लिमिट क्या होती है? इसमें एक लिमिट आपको याद रखनी पड़ेगी कि दोनों सेंटेंस का सब्जेक्ट कभी सेम नहीं हो सकता अगर वो एक्शन वर्ब्स हैं। जैसे एकीनी सुकेबा मुकाई नी किमास में हमने सब्जेक्ट को अलग कर दिया कि जब आप स्टेशन पहुंच जाओगे तो मैं आपको लेने के लिए आ जाऊंगा। बट अगर हम इस सेंटेंस को ऐसे बोले एकीनी सुकेबा देनवा शिते कुदासाई, तो आप भी वही पर्सन रहा है और फोन करने को भी आप उसी पर्सन को बोल रहे हो, तो क्योंकि इन दोनों का सब्जेक्ट सेम हो गया तो हम इन दोनों सेंटेंसेस को reba से कनेक्ट नहीं कर सकते। तो आपको हमेशा सब्जेक्ट को अलग करना होगा in case of action verb. जैसे एकीनी सुकेबा मुकाइनी कीमास, अब सब्जेक्ट अलग हो गया, आ कोई और रहा है, मैं आपको बोल रही हूँ कि जब आप स्टेशन पहुंच जाओगे तो मैं आपको लेने के लिए आ जाऊंगी, which means subject change हो गया। और सेम सेंटेंस को हम तारा में भी बोल सकते हैं, एक ही नी एक ही नी तारा मुकाइनी कीमास, जब आप स्टेशन पहुंच जाओगे तब मैं आपको लेने के लिए आ जाऊंगी।
अब तीसरा वाला सेंटेंस हमारे पास आता है, एकिनी सुई तारा देनवाश्ते कुदासाई। तारा में कोई लिमिटेशन नहीं होती है, तारा कभी भी तो को भी रिप्लेस कर सकता है, तारा कभी भी रेबा को भी रिप्लेस कर सकता है, बट ऐसा ज़रूरी नहीं है कि रेबा हमेशा तारा को रिप्लेस कर लेगा या तो हमेशा रेबा को रिप्लेस कर लेगा या तारा को रिप्लेस कर लेगा। उसको आपको देखना पड़ेगा कि अगर नेचुरल एक्शन है सिर्फ तभी हम तो को यूज़ कर सकते हैं। अगर एक्शन वर्ब्स का सब्जेक्ट अलग है तो ही हम रेबा को यूज़ कर सकते हैं, और तारा में कोई लिमिट नहीं हो सकती, आप कभी भी तारा को कैसे भी यूज़ कर सकते हो।
मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको इस वीडियो से पूरी तरह से समझ आ गया होगा कि इन पैटर्न्स में डिफरेंस क्या है या इनमें सिमिलैरिटी क्या है और इनको कैसे यूज़ करेंगे। सिमिलरली अगर आपको अपने एग्जाम्पल्स बना के हमें शो करने हैं तो आप कमेंट बॉक्स में डाल सकते हैं और साथ-साथ ज़रूर जाइए nihongomax डॉट कॉम पर, जिसमें मैंने अपनी पूरी कोशिश करी है आपको आसान से आसान तरीके से आपको ये पैटर्न्स की सिमिलैरिटी और डिफरेंसेस समझ आ जाएं। Thank you so much.